आज हम आपके साथ paneer ki bhurji की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। ये जो भुर्जी बनेगी बहुत ही ज़्यादा यमी बनेगी, बिल्कुल ढाबा स्टाइल बनती है। कई बार paneer ki bhurji बड़ी चुई सी बन जाती है, लेकिन ये जो बनी है बहुत ही ज़्यादा माउथ मेल्टिंग है, बिल्कुल क्रीमी लुक है। तो इसको कैसे बनाया जाएगा, इसके लिए हमने एक पैन रखा है, उसके अंदर तीन चम्मच ऑयल के डाल लेंगे। ऑयल जब गर्म हो जाए इसके अंदर एक चम्मच जीरा डाल देते हैं। जीरे को अच्छी तरह क्रैकल कर लेना है आपने। जब जीरा क्रैकल हो जाएगा इसके अंदर एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देते हैं और इसे हमने अच्छी तरह भून लेना है। जो गार्लिक का टेस्ट है वो कच्चा होता है, जो वो बिल्कुल पक जाना चाहिए। इसे आपने अच्छी तरह भून लेना है, कच्चापन नहीं रहना चाहिए। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तब इसके अंदर डाल देंगे हम दो कटे हुए प्याज। प्याज मैंने बिल्कुल बारीक काट के डाले हैं। यहाँ पे प्याज की प्यूरी का यूज़ ना करें, काट कर ही डालें तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अभी प्याज को हमने लाइट गोल्डन होने तक पका लेना है। अब लीजिए प्याज हमारे भुन चुके हैं। अब इसके अंदर हम चार से पाँच हरी मिर्च काट कर डाल देते हैं और थोड़ा सा कटा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक हमने पहले भी डाला है, लेकिन थोड़ा सा इसमें अगर काट कर डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और इसे हमने थोड़ा सा भून लेना है। यहाँ पे अब दो कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। टमाटर ये जो हैं बहुत ज़्यादा खट्टे नहीं हैं, इसलिए मैंने दो डाले हैं। अब इसे हम अच्छा मैश होने तक पका लेंगे। अब इसके अंदर हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी को हमने अच्छी तरह पकाना होता है तो पहले डाल लेते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्ची डालिएगा। लाल मिर्ची आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिएगा। यहाँ पे मैं एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। धनिया पाउडर से जो भुर्जी का टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है, आप इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। यहाँ पे इसके अंदर नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैं आधे चम्मच से थोड़ा कम ही डाल रही हूँ, हमारे यहाँ नमक थोड़ा कम खाते हैं। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिए। यहाँ पे आधा कप हम मटर का डालेंगे। मटर का जो टेस्ट है भुर्जी के अंदर बहुत ज़बरदस्त आता है, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। भुर्जी आपने बहुत बार बनाई होगी, बिना मटर के बनाई होगी तो उससे ये बिल्कुल अलग बनती है। यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मटर को हमने बहुत अच्छी तरह पकाना है। तीन से चार मिनट हमने मटर को ढककर मीडियम से लो फ्लेम पे पका लेना है। मटर की क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि वो कितनी देर में पकेगा। तीन से चार मिनट लग जाते हैं, ढककर पका लीजिए और इसे अपने मीडियम फ्लेम पे पकाना है। यहाँ पे देखिए ये मटर हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं, पानी भी सूख गया है, मटर का कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है और आप इसे देख सकते हैं कि कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। अब ये मसाला हमारा रेडी है। अब इसके अंदर हम ग्रेट किया हुआ 250 ग्राम paneer डाल देते हैं। मैंने घर का बना हुआ paneer लिया है और इसे ग्रेट कर लिया है अच्छी तरह। आप मैश करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे इसके अंदर डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे मसाले के साथ। मसाले के साथ आपने एक से दो मिनट इसे भून लेना है। अब इसको क्रीमी लुक देने के लिए हम इसके अंदर दूध डाल देंगे। यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप दूध डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। दूध डालने से एक तो ये क्रीमी हो जाता है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। इसे आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। दूध डालने के बाद आपने इसे एक से दो मिनट अच्छी तरह पका लेना है। और यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया डालते हैं इसके अंदर कटा हुआ, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं।
इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसको थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म दिया है। अगर आप बिल्कुल ड्राई चाहते हैं तो उसी तरह इसे सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा लिक्विड में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो लीजिए भुर्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। हम इसे सर्व करेंगे, प्लेटिंग के लिए तैयार है ये। आप देख सकते हैं भुर्जी का जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट आया है। टेस्ट में ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त बनी है और आप देखिए कितनी यम्मी लग रही है देखने में। आप इसे परांठे के साथ, नान के साथ, रोटी के साथ सर्व करेंगे या कहीं बाहर घूमने के लिए भी जा रहे हैं तो टिफ़िन में ये पैक करके लेके जा सकते हैं। बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। जिसने भी रेसिपी ट्राई की है वो अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे अगर आपको कोई रेसिपी चाहिए है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.